qatar का visa check करते वक्त अगर आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा शो कर रहा है जहाँ पे आपका visa नंबर, आपका नाम, नेशनलिटी सारे चीज़ शो कर रहा है और प्रिंट का भी ऑप्शन आ रहा है, जिसका मतलब आपका visa लग चुका है। और अगर आप qatar में हैं और आप अपना check करना चाहते हैं कि मेरा आईडी बना है या नहीं बना है, तो अगर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है जहाँ पे लिखा होगा transferred to resident, इसका मतलब होता है कि आपका visa वहाँ पे लग चुका है और आपका आईडी भी बन चुका होगा, ठीक है। तो कैसे होगा सारे डिटेल्स आपको हम बताने वाले हैं। मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम लेकर आते रहते हैं। गूगल ओपन करके सर्च में जाकर के लिखेंगे M O I dot G O V dot Q A. जैसे क्यू ए लिख करके सर्च कीजिएगा, नीचे qatar आ जाएगा, इस पर करना होगा क्लिक। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर वाला लिंक जो यहाँ पे देख रहे हैं, इस पर आपको करना होगा क्लिक। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो qatar का एक ऑफिशियल वेबसाइट है जो आपके सामने आपके स्क्रीन पे ऐसे ओपन हो जाएगा, जहाँ से आप बहुत सारे चीज़ें check कर सकते हैं। लेकिन मैं इसमें आपको visa के बारे में बताने वाला हूँ और आईडी के बारे में कि आईडी आपका बना है या नहीं बना है। तो यहाँ पे देखेंगे visa इंक्वायरी एंड प्रिंटिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस वाले लिंक पे आपको करना है क्लिक। उसके बाद आपको visa नंबर और passport number. तो दोस्तों मैं हमेशा passport number से बताने की कोशिश करता हूँ। अगर आप check करना चाहते हैं आपका visa लगा है या नहीं लगा है, तो पासपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अपना passport number यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद अपना देश, किस देश से आप बिलोंग करते हैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। हम इंडियन हैं तो हम यहाँ से इंडिया सेलेक्ट किया। नीचे जो कैप्चर दिया गया है इस कैप्चर को आपको फिल करना है। ओके, कैप्चर को फिल करने के बाद डायरेक्ट सबमिट कीजिएगा। ऐसे अगर ओपन हो जाता है और प्रिंट का यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, तो इसका मतलब होता है दोस्तों कि आपका visa लग चुका है। और ऐसा शो नहीं कर रहा तो इसका मतलब आपका visa नहीं लगा है, ठीक है। तो प्रिंट वाले ऑप्शन पे हम जाएंगे और प्रिंट करेंगे visa को। तो प्रिंट पे क्लिक किया तो देखिए आपका visa आपके सामने ऐसे प्रिंट निकल जाएगा। तो ऐसे आप लोग आसानी से check कर सकते हैं। अगर आपका visa तो निकल गया और आप qatar भी चले गए और अपना check करना चाहते हैं कि आपका qatar का id बना है या नहीं बना है, तो कैसे check करेंगे, कैसे पता लगाएंगे कि आपका आईडी बना है या नहीं बना है और आपका रेसिडेंस visa वहाँ पे लगा या नहीं लगा। तो सेम प्रोसेस वैसे ही आपका करना है। तो आप visa सर्विस पे जाएंगे, visa इंक्वायरी एंड प्रिंटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों जाने के बाद आपको यहाँ पे अपना visa नंबर टाइप करना होगा, ठीक है। visa नंबर आपके visa पे मिल जाएगा। तो visa नंबर आप यहाँ पे टाइप करेंगे, नेशनलिटीज़ यानी किस देश से बिलोंग करते हैं आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे जो कैप्चर दिया गया है नाइन सिक्स वन, फिर आपको यहाँ पे नाइन सिक्स वन लिख करके सबमिट करना है। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे सबमिट करेंगे, अगर आपके सामने transferred to resident ऐसे शो कर रहा है तो इसका मतलब होता है दोस्तों कि आपका visa वहाँ पे लग चुका है, आपका कपिल आपका आईडी बना दिया है, यानी कंपनी वाला आईडी बना दिया है, ठीक है। आपको आईडी जल्दी मिल जाएगा, यानी कि आपका रेसिडेंस में कन्वर्ट हो चुका है। अगर ऐसा शो कर रहा है तो इसका मतलब अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मेरे चैनल पे आता रहता है। Thank you so much.